Hello learners, आज के इस वीडियो में मैं आपको business और environment protection के बारे में बताऊंगी। तो शुरू करते हैं। अभी तक हमने business ethics के बारे में जाना और environment के प्रति business की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होनी चाहिए ये जाना हमने। हमने जाना कि business और environment के बीच में एक रिलेशनशिप होता है, एक हाथ से दो दूसरे हाथ से लो। जैसे फॉर एग्जांपल हम जो भी चीज़ यूज़ करते हैं वो कहीं ना कहीं हमें environment से मिल रहा होता है, तो इन रिटर्न environment भी हमसे एक्सपेक्ट करती है कि हम उसको क्लीन रखें, उसको साफ़ सुथरा रखें, उसकी चीज़ों को वेस्ट ना करें, ठीक है। जैसे environment होता क्या है, हमारे आसपास का सराउंडिंग, हमारी सोसाइटी, ठीक है। अब चाहे वो रॉ मटेरियल्स हम environment से ले, वाटर, एयर, कुछ भी जो हम ले रहे हैं वो कहीं ना कहीं इस environment का ही पार्ट है। चाहे हम लैंड को यूज़ कर रहे हो फैक्ट्रीज बनाने के लिए या कुछ भी, तो वो कहीं ना कहीं से environment का एक पार्ट हो जाता है। तो इस तरह से business और environment के बीच में एक रिलेशनशिप बन जाता है। अगर ऐसा हो कि सिर्फ एक ही आदमी करते जाए, सिर्फ environment ही आपके लिए करते जाए, आप environment के लिए कुछ ना करें, तो एक समय ऐसा आएगा कि environment थक जाएगी, वो अब आपको देना बंद कर देगी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप environment से सिर्फ ले रहे हैं, सिर्फ रॉ मटेरियल्स लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं, इन रिटर्न आपकी जैसे वुड्स की फैक्ट्री है, आप फर्नीचर्स बनाते हैं वुड्स की, तो आप सिर्फ environment से वुड्स लेते जा रहे हैं, लेते जा रहे हैं और ट्रीज प्लांट नहीं कर रहे हैं, इन रिटर्न आप environment को कुछ नहीं दे रहे हैं। तो environment क्या करेगी, एक समय के बाद उसके नेचुरल रिसोर्सेज, उसकी जो भी रॉ मटेरियल्स जो आपको वो प्रोवाइड कर रही है वो ख़त्म हो जाएंगे, वो आपको देना बंद कर देगी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दोनों के बीच एक ऐसा रिलेशनशिप होता है कि अगर तुम उससे कुछ ले भी रहे हो तो इन रिटर्न आपको कुछ उसको देना भी पड़ेगा। Business और environment के बीच में क्या होता है कि business is run by human beings whose decisions and actions can create changes in the society. हमें पता है कि business एक ह्यूमन बींग्स चलाते हैं, ठीक है, और उनके एक्शंस और डिसीजंस जो भी वो एक business में लेते हैं वो सोसाइटी को चेंज कर सकते हैं। वो सोसाइटी को दो तरह से चेंज कर सकते हैं, एक पॉजिटिव वे में और दूसरा नेगेटिव वे में। पॉजिटिव वे में कैसे? जैसे अगर कोई business बहुत अच्छा रन कर रहा है तो वो क्या करेगा, सोसाइटी की लिविंगहुड को बढ़ाएगा, स्टैंडर्ड को बढ़ाएगा, ठीक है। जैसे हमने देखा कि पहले हम फ़ैन यूज़ करते थे, फिर हम कूलर पे आए, अब हम एसी यूज़ कर रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है, ये हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग रेज कर रहा है, हमारा जीने का तरीका रेज हो रहा है business के ही तो ज़रिए।
ठीक है, क्योंकि business का काम होता है जो भी साइंटिफिक चीज़ें हैं, जो भी साइंटिफिक इनोवेशंस आई मार्केट में, उसको लाना, मार्केट में लाना ताकि वो आम लोगों तक पहुँच सके, ये business के ही ज़रिए होता है। तो इस तरह से business क्या करती है, एक तरफ तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग रेस करती है, बट दूसरी तरफ अगर नेगेटिव वे में देखा जाए तो business कहीं ना कहीं अपने रॉ मटेरियल्स, अपने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को environment से ले रही होती है, चाहे वो लैंड हो, ठीक है, चाहे वो लेबर्स हो, चाहे वो उनका कैपिटल हो, चाहे वो उनका कुछ भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ कर रहे हो, पावर यूज़ कर रहे हैं या रॉ मटेरियल्स, जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन उनके business में इन्वॉल्व है वो कहीं ना कहीं environment से लिंक्ड है, हमारी सोसाइटी से लिंक्ड है, हमारे सराउंडिंग से लिंक्ड है, ठीक है। तो इस तरह से ये दो तरह से इम्पैक्ट डालता है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। अगर बिजनेसमैन सिर्फ रॉ मटेरियल्स को या सिर्फ, अम, जो भी वो प्रोडक्ट्स ले रहा है, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो भी वो environment से ले रहा है, अगर उसका वो सिर्फ यूज़ ही करते जाएगा, इन रिटर्न कुछ देगा नहीं, तो क्या होगा, environment में वो चीज़ें ख़त्म होने लगेंगी और वो एक निगेटिव इम्पैक्ट देगा। जैसे pollution, pollution, air pollution, water pollution, land pollution जो भी हैं, ये सब क्या कर रही हैं, ये सब सोसाइटी को निगेटिवली इम्पैक्ट कर रही हैं। पॉजिटिव वे में हमारे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को तो बढ़ा दिया इसने, हमारे जीने के तरीके को कंफर्टेबल बना दिया, बट नेगेटिव वे में क्या हुआ, एयर पोल्यूशन हुआ, वाटर पोल्यूशन हुआ, लैंड पोल्यूशन हुआ, गंदगी फैली, बहुत हमारा जो अर्थ है वो गंदा हुआ। तो ये दो तरह से इम्पैक्ट डालता है एक business का डिसीजंस। जो भी business में डिसीजंस लिए जाते हैं या जो भी एक्शंस किए जाते हैं वो दो तरह से इम्पैक्ट करते हैं। नाउ अब हम जानते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें जो undesirable है, यानी कि सोसाइटी में नहीं होनी चाहिए ये सब चीज़ें एक बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से या एक business को लेते हुए एक business को ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो सोसाइटी में कभी नहीं करनी चाहिए। First one is manufacture and sale of adulterated products. Adulterated products क्या होता है? जैसे आजकल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में ये बहुत ही कॉमन है, हम देखते हैं कि उन पे वैक्स की कोटिंग की हुई होती है। वो दिखने में तो आपको बहुत ही सुंदर से लगेंगे, बिल्कुल चमकते हुए, बट जब आप उनको असलियत जानेंगे उनकी तो वो उस तरह का वो वाइट कलर का सब्सटेंस उसमें वैक्स लगा होता है उसको ब्यूटीफुल बनाने के लिए। ये क्या करता है, या आपका कस्टमर एक बार तो खरीद के लेके चला गया, बट आप क्या कर रहे हैं, आप उसकी हेल्थ के साथ धोखा कर रहे हैं, आप उसको चीट कर रहे हैं, उसके हेल्थ के साथ आप गलत कर रहे हैं, ठीक है। वो उसको किस वे में नुकसान पहुंचाएगी कोई नहीं जानता, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ऐसा काम एक business को कभी नहीं करना चाहिए कि जो उसके कस्टमर को प्रॉब्लम क्रिएट करे। किसी के हेल्थ के साथ कभी भी कोई किसी तरह का खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। Second one is polluting environment. आजकल बहुत environment पोल्यूशन हो रहा है। अगर आप एयर पोल्यूशन ले लो, वाटर पोल्यूशन ले लो, लैंड पोल्यूशन ले लो, बहुत तरह के पोल्यूशन जो कि फैक्ट्रीज़ के कारण या फिर एक business के कारण हो रहे हैं। फैक्ट्रीज से धुएँ निकलते हैं, उनका गंदा मटेरियल जाके रिवर में डाल दिया जाता है, प्लास्टिक्स का यूज़, सब क्या है ये सब, ये सब environment को पॉल्यूट कर रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए। Third one is not paying tax. एक business को कभी भी, एक business को क्या, एक इंडिविजुअल को कभी भी टैक्स पे करने से नहीं भागना चाहिए। टैक्स पे करने से हमारे नेशन का डेवलपमेंट होता है, हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ होती है। अगर हम टैक्स नहीं पे करेंगे तो हमारा कंट्री डेवलप नहीं कर पाएगा। तो जो भी टैक्स पेयर है उसको कभी भी टैक्स पे करने से नहीं भागना चाहिए, उसको हमेशा सही समय पे टैक्स को पे करना चाहिए। Fourth one is exploiting workers. एक बिजनेसमैन को कभी भी अपने वर्कर्स के साथ गलत नहीं करना चाहिए। वो जितना उनसे काम ले रहे हैं उतना उनको पेमेंट भी देना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो सिर्फ उनसे काम लेते जाएं लेते जाएं और उनको पेमेंट ना करें, या फिर एक्सेसिव काम भी उनसे नहीं लेना चाहिए कि दिन रात आप अपने वर्कर से काम ले रहे हैं। उनको छुट्टी भी देनी चाहिए, उनको थोड़ा रेस्ट का टाइम भी देना चाहिए। एक पर्टिकुलर आवर ही उनसे काम लेने चाहिए जितना कि एक ह्यूमन बॉडी कर सके, आपको दे सके अपनी energy. Fifth one is incorrect और incomplete information of the product. आजकल हम क्या देखते हैं कि बहुत सी चीज़ें मार्केट में 100% हर्बल प्रोडक्ट्स या 100% आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स कह के बिक रही हैं, बट जब हम उनकी असलियत जानेंगे, जब हम उनके पीछे के इंग्रेडिएंट्स को देखेंगे तो हम जानेंगे कि इसमें हर्बल तो दूर की बात, इसमें बहुत से केमिकल्स, हार्मफुल केमिकल्स मिले हुए होते हैं। तो ये सब क्या है? ये सब फ्रॉड है, ये सब चीटिंग है जो कि आप अपने कस्टमर के साथ कर रहे हैं। एक बार तो कस्टमर ले लेगा, बट जब उसको इसकी रियलिटी पता चलेगी तो वो आपके प्रोडक्ट्स को कभी नहीं खरीदना चाहेगा। ठीक है, तो इस तरह के काम एक बिजनेसमैन को कभी नहीं करना चाहिए। ये सारी चीज़ें socially undesirable things हैं, ये सब चीज़ें सोसाइटी में नहीं होनी चाहिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.